बड़ी खबर यह है कि जिन दो मंत्रियों को मंत्री बनाया गया है, जिन दो विधायकों को, अब उनके विभागों का बंटवारा कैसे हो, इस पर पेच फंसा हुआ है, इस पर पेच फंसा हुआ है और इसको लेकर काफी जद्दोजहद सी हो रही है। हरियाणा के दोनों मंत्रियों के विभागों का आज बंटवारा हो सकता है, दोनों को बताया जा सकता है कि आपको ये विभाग संभालना है। चर्चाएं काफी हैं, रात से ही चर्चाओं का बाजार गर्म है। मंत्रिमंडल में शामिल दो मंत्रियों के विभागों पर माथापच्ची, सरकार के एक वरिष्ठ मंत्री के विभाग को लेकर भी तलवार लटकी हुई है। देवेंद्र बबली को मिल सकता है पंचायती विभाग, पंचायत विकास विभाग और अनूप धानक के मंत्रालय में भी बदलाव किया गया है, इस तरह की भी खबरें हैं। नए मंत्री बने कमल गुप्ता को लेकर भी पेश फंसा हुआ है कि उनको क्या मंत्रालय, क्या विभाग दिया जाए। और इस पर ज्यादा बातचीत के लिए, चर्चा के लिए जितेंद्र चौधरी हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ चुके हैं लाइव। जितेंद्र, काफी दिन से तो इसी पर कयास लगाए जा रहे थे, इस पर ही काफी चर्चाएं थी कि मंत्रिमंडल का विस्तार होगा, मंत्रिमंडल का विस्तार होगा, आखिरकार वो विस्तार हो चुका है। अब क्यों ये पेच फंसा हुआ है, क्यों मतलब जल्दी से सहमति नहीं बन पा रही है, क्यों विभागों का बंटवारा एकदम से नहीं किया गया है, किस तरह की चीजें उलझी हुई हैं और क्यों?
देखिए बिल्कुल नासिर, इसमें सबसे पहले जो समझने वाली बात है वो ये कि जिस तरीके से दोनों ही मंत्रियों को मंत्रिमंडल विस्तार के अंदर जगह दी गई है, उसमें देवेंद्र बबली की अगर हम बात करें तो देवेंद्र बबली को जजपा की तरफ से जो है मंत्रिमंडल विस्तार में जगह दी गई है, तो वहीं भाजपा की तरफ से कमल गुप्ता को जगह दी गई है।
हम्म हम्म
जहां तक बात की जाए, देवेंद्र बबली का नाम जो है वो पूरे तरीके से साफ माना जा रहा था। इससे पहले कई बार जो मुखर होकर के उनके बयान देखने के लिए मिले थे कई विषयों को लेकर के, उसके बाद से लेकर के लगातार जो चुप्पी उनकी तरफ से साधी जा रही थी, ये दर्शा रही थी कि कहीं ना कहीं पार्टी के तौर पर, अंदरूनी तौर पर पूरा समन्वय बन चुका है और कहीं ना कहीं पार्टी लाइन पर पूरे तरीके से अब देवेंद्र बबली चलते हुए नजर आएंगे और इसी के चलते कहीं ना कहीं उन्हें ये ताजपोशी मंत्री पद के तौर पर नवाजी गई है।
जी।
वहीं अगर हम बात करें कमल गुप्ता की, तो कमल गुप्ता संघ के जो है वरिष्ठ नेताओं के तौर पर हैं और जो आला नेता हैं उनके साथ भी उनका एक बेहतर संपर्क माना गया था और कहीं ना कहीं संघ के चलते ही, संघ के वीटो के चलते ही ये कह सकते हैं कि कमल गुप्ता को ये ताजपोशी जो है मंत्री पद के तौर पर की गई है। और ऐसी स्थिति में कमल गुप्ता को एक लंबे इंतजार के बाद, क्योंकि आपने भी जिस इसका जिक्र किया कि लंबे समय से मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के चर्चाएं थी, मुख्यमंत्री भी ये कहते नजर आते थे कि सस्पेंस बना रहना चाहिए, बरकरार रहना चाहिए।
जी। जी।
इस सस्पेंस से पर्दा उठा, लेकिन एक नया सस्पेंस कि आखिर जो नए मंत्री बने हैं उन्हें कौन सा जो मंत्रालय है वो दिया जाएगा।
हाँ।
अभी नया नया वर्ष जो है वो शुरू होने को है, लेकिन अब ये देखना है कि इस नए वर्ष में जो दोनों नए मंत्री हैं आखिर वो किस विभाग के मंत्री हैं, ये लोगों को कब तक पता चलता है।
ठीक ठीक।
क्योंकि कल रात ये माना जा रहा था कि इस पूरे सस्पेंस से पर्दा उठ जाएगा। मुख्यमंत्री निवास पर एक बैठक करीब साढ़े नौ बजे इसको लेकर के हुई थी, उस बैठक के अंदर पूरी चर्चा की गई।
जजपा की अगर हम बात करें तो जजपा के जो दो मंत्री हैं, उप मुख्यमंत्री Dushyant Chautala के अलावा अनूप धानक का जो मंत्रालय, मौजूदा मंत्रालय है, सूत्रों के हवाले से ये जानकारी है कि उसे बदल दिया गया है।
हम्म।
श्रम विभाग और राजस्व विभाग के अंदर उन्हें जिम्मेदारी दी गई है, जिनमें से एक इंडिपेंडेंट चार्ज भी अनूप धानक को दिया गया है, जिस तरीके की जानकारी सूत्रों से मिली है। इसके अलावा अगर हम बात करें देवेंद्र बबली की, तो पंचायती राज और फूड सप्लाई जैसे जो महकमे हैं, इन दोनों महकमों को लेकर के चर्चा थी, जिसमें कहीं ना कहीं सूत्र ये बता रहे हैं कि पंचायती राज महकमा महकमे की जिम्मेदारी देवेंद्र बबली को दी जा सकती है। ये बात जजपा के नेताओं की या फिर जजपा के मंत्रियों की रही, लेकिन भाजपा के अंदर कुछ समीकरण बदल गए हैं। भाजपा में अब जो, आ, जो ऐसे महकमे हैं या ऐसा मंत्रालय है जिसके अंदर कमल गुप्ता अपनी परफॉर्मेंस जो है वो ठीक तौर पर ना दिखा पाए। सूत्रों से ये जानकारी मिली कि कमल गुप्ता चूंकि डॉक्टर हैं तो ऐसी स्थिति में वो हेल्थ डिपार्टमेंट को चाह रहे हैं।
हम्म।
तो ऐसी स्थिति में Anil Vij जो लगातार इस महकमे के अंदर रिफॉर्म्स कर रहे थे, वो इस बात को लेकर के बिल्कुल भी जिस तरीके की जानकारी है वो बिल्कुल भी सहमत इसको लेकर के नहीं है। यूएलबी डिपार्टमेंट में भी वो लगातार काम कर रहे थे, यानी अर्बन लोकल बॉडीज की अगर हम बात करें तो उसके अंदर भी Anil Vij जो है वो लगातार रिफॉर्म्स लाने को लेकर के, लगातार अपने जो कदम है उठाने को लेकर के काम कर रहे थे। तो ऐसी स्थिति में उसके लिए भी वो तैयार नहीं है और उनके कद के मुताबिक जो गृह मंत्रालय उनको दिया गया है उस पर भी अगर कोई बात आती है तो कहीं ना कहीं Anil Vij इस बात को, को भी स्वीकार करते हुए नजर नहीं आएंगे नहीं आएंगे। वहीं दूसरी तरफ अगर मुख्यमंत्री के महकमों की बात करें तो मुख्यमंत्री ऐसी स्थिति में कोई महकमा अपने पास से देते हैं जिसकी बात सूत्रों से निकल करके आ रही है, यानी जो चर्चाओं का बाजार लगातार कल से ही नासिर गर्म है, उसके अंदर मुख्यमंत्री अगर ऐसी स्थिति में कमल गुप्ता को संघ के वीटो के चलते, कहीं ना कहीं संघ के दबाव के चलते यदि वित्त विभाग देते हैं तो ऐसी स्थिति में मुख्यमंत्री को भी को, कोई भारी भरकम विभाग अपने साथ रखना होगा, क्योंकि कुछ एक विभाग ही है।
अच्छा, एक बात और मैं आपसे समझना चाह रहा हूं, और जिस तरह से बहुत सी चीज़ें होती हैं, हालांकि जब नेताओं के दौरे होते हैं, जितेंद्र, मुख्यमंत्री दिल्ली भी जा रहे हैं, तो क्या दिल्ली जाने को भी इससे जोड़कर देखा जा सकता है कि शायद वहां पर कुछ सलाह मशवरा किया जाए, वहां पर कुछ चर्चाएं हों इसको लेकर कि किसको, खासतौर से बीजेपी के जो मंत्री बने हैं कमल गुप्ता, उनके मंत्रालय के वितरण को लेकर, क्योंकि देवेंद्र बबली का तो मामला लगभग फाइनल सा है, क्या लगता है आपको?
बिल्कुल बिल्कुल, देवेंद्र बबली का जो मंत्रालय है वो उन्हें कौन सा मिलना है ये करीब पूरे तरीके से तय हो चुका है।
जी।
लेकिन जो इसको लेकर के मंत्रालय के जो वितरण की जो ये कह सकते हैं कि जो लिस्ट आनी है, जो कागज जो आना है, वो उसमें विलंब इसीलिए है कि जब उसको जारी किया जाए तो उसमें तमाम जो मंत्री हैं उनके जो मंत्रालय हैं उनका जिक्र जो है वो एक कागज पर ही दिया जाए, और वो तब तक नहीं हो सकता जब तक कमल गुप्ता को जो जिम्मेदारी दी जानी है, कमल गुप्ता को जो महकमा दिया जाना है वो पूरे तरीके से तय नहीं हो जाता। उसमें अगर हम बात करें जो महकमे उन्हें दिए जाने को लेकर के चर्चाएं जिस तरीके से है, हेल्थ डिपार्टमेंट को लेकर के एक चर्चा चल रही है कि उन्हें हेल्थ मिनिस्टर बनाया जाए या फिर यूएलबी मिनिस्टर यानी अर्बन लोकल बॉडीज का जो मिनिस्टर मंत्रालय है वो उनको दिया जाए। वित्त मंत्रालय अगर दिया जाता है तो ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री ये चाहेंगे कि उनके पास और जो भारी भरकम महकमा है गृह मंत्रालय जैसा वो उनके पास रहना चाहिए। तो ये पशुपेश की स्थिति है।
ठीक है
और इसमें Anil Vij अगर हम बात करें कोरोना काल के अंदर जिस तरीके से दो साल में उनकी तरफ से काम किया गया, चाहे वो होम डिपार्टमेंट की बात हो, हेल्थ डिपार्टमेंट की बात हो या फिर अर्बन लोकल बॉडीज की बात हो, ये तमाम महकमे ऐसे थे जो कहीं ना कहीं कोरोना काल के अंदर जो है एक कोरोना वॉरियर के तौर पर जिन्होंने काम किया था पूरे तौर पर और एक परफॉर्म करके यहाँ पर दिखाया था। तो ऐसी स्थिति में Anil Vij का स्वास्थ्य ठीक ना होने के बावजूद भी एक बार आ, याद होगा नासिर आपको भी और दर्शकों को भी कि जब Anil Vij के पैर में फ्रैक्चर आया था, चोट लगी थी, उसके बावजूद भी Anil Vij तमाम जो फाइलें हैं, तमाम जो विषय हैं, अस्पताल से लेकर के सचिवालय तक जो है वो उसी स्थिति के अंदर आते हुए नजर आए थे और किसी भी प्रकार का विलंब उनके अंदर नहीं था और फाइल जो डिले करने वाले अधिकारी थे उन पर भी उनकी सख्ती जो है साफ तौर से देखने के लिए मिलती थी।
जी बिल्कुल बिल्कुल जी ठीक है जी जितेंद्र,
तो ऐसी स्थिति में उन्होंने इतनी लगन के साथ जिस प्रकार से परफॉर्म करके जनता के लिए काम करने का जो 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 बीड़ा उठा रखा था, ऐसी स्थिति में अगर उनसे ऐसा कोई महकमा लिया जाएगा जिनसे जिन्हें जनता के लिए काम करने के लिए उनका दिल दिल से जुड़ाव था, तो यहाँ नाराजगी बननी लाजमी है। और इसी नाराजगी के चलते ये भी माना जा रहा है कि कल जो मंत्रिमंडल विस्तार हुआ था उसमें तमाम कैबिनेट के मंत्री मुख्यमंत्री के साथ, उप मुख्यमंत्री के साथ मौजूद थे, लेकिन Anil Vij वहां पर मौजूद नहीं थे जब ये पूरा कैबिनेट विस्तार।
ठीक है जितेंद्र, मैं आता हूं आपके पास और एक अहम खबर भी आ रही है, उससे भी रूबरू करा दें, हम फिर से और चर्चा करेंगे। एक अहम खबर, मैं आता हूं आपके पास। हरियाणा के डिप्टी सीएम Dushyant Chautala का बयान आया है, एक बड़ी खबर, एक अहम खबर, दोनों नए मंत्रियों को शाम तक विभाग मिल जाएंगे। किसे कौन सा मंत्रालय देना है ये सीएम का अधिकार है, Dushyant Chautala ने कहा है। और उन्होंने ये भी कहा कि हमने भी अपनी पार्टी से मंत्री बनाकर जिम्मेदारी दी है, अलग अलग मंत्री अलग अलग विभाग लेकर ही आगे बढ़ते हैं। गठबंधन सरकार ने दो साल बेहतर काम किया है, अगले तीन साल भी आम जन के हित में काम करेंगे। Dushyant Chautala का बयान, शाम तक क्लियर हो जाएगा कि किसको क्या विभाग दिया गया है।
बेहतरीन तरीके से काम कर रहे हैं। हमारे पास कैबिनेट के अंदर दो स्पॉट्स एक्सपेंशन के थे और दोनों पार्टियों ने अपने एक एक विधायक को कैबिनेट की शपथ दिलाई है और मैं उम्मीद रखता हूं कि आज शाम तक जो जो डिपार्टमेंट्स भी उन साथियों को देने हैं उस पर भी निर्णय हो जाएगा और बेहतरीन तरीके से और अगले तीन साल हम इसी तरीके से काम कर पाए, इस लक्ष्य के साथ सरकार आगे बढ़ेगी। हरियाणा की जनता जिस सोच के साथ इस गठबंधन के साथ जुड़ी है, मुझे लगता है हमने आम जन के लिए बेहतर काम कर कर दिखाया और इसीलिए चाहे वो नीति आयोग हो, गुड गवर्नेंस हो, हर एक में हरियाणा की रैंकिंग प्राथमिक नंबरों में आने लगी है।
जितेंद्र भी लगातार मेरे साथ जुड़े हुए हैं। जितेंद्र, गठबंधन की सर, सरकार जब होती है तो फिर कई बार इसलिए भी माथापच्ची होती है कि किस मंत्री को क्या विभाग दिया जाए, लेकिन यहां पर फिलहाल ऐसी स्थिति नजर नहीं आ रही है। ये इसलिए भी सब कुछ हो रहा है कि जिस तरह से हम खबरें लगातार चल रही थी कि एक वरिष्ठ मंत्री के मंत्रालय में फेरबदल हो सकता है, तो इसलिए यहां पर सरकार को बहुत ज्यादा सोचना समझना पड़ रहा हो, कोई भी कदम फूंक फूंक कर उठाना पड़ रहा हो कि आने वाले वक्त में और दूसरी चीजों से और दूसरे विवादों से बचा जा सके और सब कुछ ठीक रहे, जिस तरह से ये कहा जा रहा है कि हम दो साल से बेहतर काम कर रहे हैं।
देखिए, बिल्कुल सरकार तो लगातार ये दावा भी करती है नासिर कि सात साल सरकार को हो चुके हैं, क्योंकि इससे पहले भाजपा सरकार और उसके बाद दो साल से गठबंधन सरकार जो है अपने सात साल का सफर अभी तक तय कर चुके हैं।
हम्म।
ऐसी स्थिति में सरकार की तरफ से ताम, तमाम दावे यहाँ पर किए जा रहे हैं, लेकिन जो सबसे वरिष्ठ मंत्री हैं और अपने आप में अगर हम बात करें जिस तरीके से विधायक बनने को लेकर के भी करीब जो तीस साल का जो वक्त है, यानी करीब छह बार जो विधायक बने हैं Anil Vij, उनकी अगर बात की जाए, उनके साथ अगर इस तरीके से किसी प्रकार का कोई फेरबदल उनके मंत्रालय को लेकर के किया जाता है तो ये कह सकते हैं कि वरिष्ठ मंत्री हैं और ऐसी स्थिति में आने वाले समय में और भी कई मुश्किलें सामने खड़ी हो सकती हैं। इसमें बीच का रास्ता क्या निकलेगा? उप मुख्यमंत्री Dushyant Chautala का बयान भी हमने अभी दर्शकों को सुनाया कि किस तरीके से उनका ये कहना है कि आज शाम तक जो है ये तय हो जाएगा।
कौन सा?
लेकिन जहां तक आपने गठबंधन को लेकर के सवाल पूछा कि गठबंधन की जब सरकार होती है तब किसी प्रकार का पशुपेश होता है, यहाँ बिल्कुल साफ था कि उप मुख्यमंत्री के पास जो भी तमाम महकमे हैं उन महकमों में से ही उन्हें जो एक मंत्री उनके कोटे से बनना था उसमें से ही एक महकमा उन्हें अपने मंत्री को देना था, जो लगभग तय हो चुका है। फूड एंड सप्लाई भी उनके पास है और पंचायत राज भी उप मुख्यमंत्री Dushyant Chautala के पास है। इनमें से एक महकमा देवेंद्र बबली को जाना है और अपने ही महकमे में से बदलाव करते हुए उन्होंने श्रम विभाग और जो राजस्व विभाग है, ये दोनों महकमे भी उप मुख्यमंत्री के पास है। इनके इनमें से एक इंडिपेंडेंट चार्ज के साथ अनूप धानक को दिया है, जैसा कि सूत्रों से जानकारी। हालांकि आधिकारिक पत्र आना है और जब तक आधिकारिक पत्र नहीं आता तब तक कुछ तब्दीलियां होने की संभावना बनी रहती है। लेकिन Khabrain Abhi Tak ने अभी तक जो तमाम बातें अपने सूत्रों से बताई हैं उन पर मोहर लगती आई है और इस बार भी उम्मीद यही की जा रही है कि इसी प्रकार से मोहर लगती रहेगी और जनता पर जो विश्वास है वो बना रहेगा नासिर।
ठीक है, बिल्कुल
लेकिन दूसरी तरफ अगर भाजपा के जो मंत्री बने हैं उनकी अगर हम बात करते हैं, क्योंकि कमल गुप्ता भी ये चाहते हैं और कई विकल्प हैं सरकार के पास जो है दूसरे मंत्रियों से कोई मंत्रालय कम करके कमल गुप्ता को देने को लेकर के, लेकिन कमल गुप्ता भी भारी भरकम महकमा अपने पास चाहते हैं जिसके अंदर वो भी अपनी परफॉर्मेंस जो है आने वाले समय के अंदर काम करके दिखा सके।
ठीक है जी जितेंद्र,
और कहीं ना कहीं संघ से जो उनकी ये चर्चा रही है केंद्र के अंदर, जिस तरीके की जानकारी सूत्रों से मिली है, क्योंकि ये तमाम बातें मीडिया के कैमरे के समक्ष जो नेता है वो खुल करके नहीं कहते, लेकिन तमाम हमें जो सूत्रों से जानकारी मिली है, कमल गुप्ता भी ये चाहते हैं कि उन्हें एक ऐसा महकमा दिया जाए जिसमें वो काम कर सकें और जिसको एक कैबिनेट पद के तौर पर, एक भारी भरकम महकमे के तौर पर भी जाना जाता हो।
ठीक ठीक ठीक।
जी नासिर।
बहुत शुक्रिया जितेंद्र तमाम तमाम बातचीत के लिए और इस जानकारी के लिए। और अब जो पेंच फंसा हुआ है, कहा जा रहा है कि वो शाम तक बिल्कुल ठीक हो जाएगा और सारा जो पेंच है वो अच्छी तरह से फिक्स कर दिया जाएगा, निकाल लिया जाएगा और जो विभाग बांटे गए जाएंगे मंत्रियों को वो क्लियर हो जाएगा। अब या तो शाम तक हो सकता है या फिर दोपहर तक, और दोपहर के बाद ये खबरें सामने आ जाएं।